सब्सक्राइब कीजिए माहिंद ट्रिक्स चैनल को उसके बाद इस बेल घंडिया इकन पर भी क्लिक कीजिए और लेटेस्ट टेक्नॉलजी वीडियो सबसे पहले देखिए तो दोस्तो आजकी वीडियों हम लोग देखेंगे कि मॉवाइल फॉन से फेस्पो ata बैसे काम करते हैं अगर आप व्यूडियो नहीं देखा तो इस बीडियो की डिस्क्रिप्स में आप चेक्र सकते हैं आपको लिंक मिल जायएगा ठीक है तो जो लोग computer यूज़ करते हैं वो इस tips को follow कर सकते हैं और जो लोग mobile यूज़ करते हैं वो आज किस वीडियो को follow करके अपने chat message को relate कर सकते हैं तो दोस्तो आज मैं आप लोग को दो मेथ़ूड बताऊंगा जो लोग मैसेंजर से फेस्बूक चैट करते हैं वह भी एक काम कर सकते हैं पिए कर अपन से μέसेंजर से प्पाथ काम सकते हैं आप आपको करना क्या है अभी आप देखिए इस तरह आ जाएगा तो अभी आपको मैसेज बॉक्स से देखिए राइट साइट के उपर करनर में एक आइकन दिख रहा है एरो आइकन तापको इस पर क्लिक करना होगा इस पर क्लिक करते हैं आपका समय कुछ इस तरह एक बॉक् एक करना होगा अगर आप सभी मैंसेज sih नाशाथ है इस concret आपको डिलेट करना होगा अगर आप चाहते है कि सिलेट करके कोई एक लामसेज को देट करेंगे तो आपको को सब्सक्राणा होगा इसके पाद अपका देखते आपका देखिए ए सब्सक्राक्थ टी चैट में सरी नहीं होगा इस तरह आप मुबाल वे ब्रावजर से किसी भी कर सकते हैं तो दोस्तो सेकेंड मेथोड है तो सेकेंड मेथोड हैं Facebook Messenger से कैसे अधै इसको करते हैं तो दोस्तोब इसके लिए आपको फेस्ट लगन करना ओगा लॉगन करके कर लिए अर्ष कुरा कि यह नवरा चीजिक कि प्रक्याक अप्छी इस तरह के देना है उसके बाद हुग रुखके आहे आप का मेसे के दो दोस्तो message delete हो गया है तो दोस्तो इसी तरह आप अपने mobile phone से facebook message को आसाने से delete कर सकते हैं तो दोस्तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आए होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज आप वीडियो को like कर दीजिएगा कोई भी सवाल और सुदब देनी है तो आप comment करके दे सकते हैं ठीके वीडियो को please दोस्तों के साथ share कीजिए और चैनल को please subscribe कीजिए आज के लिए इतना है थैंक्स